हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम करेंगे Question Number-3. तो Question Number-3 क्या दे रखा है? A rectangle with adjacent sides of length 5 centimetre and 4 centimetre. यहाँ पे एडजेसेंट का मतलब होता है साथ वाली। तो एक रेक्टेंगल है, हम उसका रफ फिगर बना लेते हैं इस तरह से, और इसका चूंकि नाम नहीं दे रखा है तो हम अपनी तरफ से नाम रख लेते हैं, इसको एक्स मान लेते हैं, वाई, जेड और ये डब्ल्यू। अब यहाँ पे इसकी ये वाली साइड हम मान लेते हैं 5 सेंटीमीटर। अब इसके साथ वाली साइड कौन सी होगी, या तो इसको मानेंगे या तो इसको मानेंगे, तो ये मान लेते हैं 4 सेंटीमीटर। अब रेक्टेंगल की जो है दो प्रॉपर्टी होती है, एक तो ये है कि इसकी सामने सामने की जो साइड्स होती हैं वो इक्वल लेंथ की होती हैं। ये 5 है, ये भी 5 का होगा, ये 4 है, ये भी 4 होगा। दूसरी चीज क्या है कि इसके जो एंगल होते हैं वो 90 डिग्री के होते हैं, सारे एंगल 90 डिग्री के होते हैं। तो इसी से हम इसको ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक इसका बेस लाइन बना लेते हैं एक्स वाई। एक्स वाई दे रखा है 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हम बना लेते हैं इसको इस तरह से 5 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसके ऊपर 90 डिग्री बनाएंगे। उससे पहले हम इसके नाम रख देते हैं, इसको एक्स, ये वाई, 5 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे एक चीज देखो, हमें 90 डिग्री एंगल ड्रॉ करना है। एक चीज हम हमेशा याद रखेंगे कि अगर एंगल हमारा 15 के टेबल में आता होगा तो उसको हम कंपास से ड्रॉ करेंगे, और अगर एंगल 15 के टेबल में नहीं आता है तो उसको हम प्रोटेक्टर से ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हम चूंकि 90 एंगल को ड्रॉ करेंगे, 90 डिग्री जो है वो हमारा 15 के टेबल में आता है, तो यहाँ पे इसको हम कंपास से ड्रॉ करेंगे। तो पहले हम वाई पे ड्रॉ कर लेते हैं। हम वाई पॉइंट पर पॉइंटर को रखेंगे और यहाँ से इस तरह से ये एक सेमी सर्कल ड्रॉ करेंगे। फिर इस पॉइंटर को इसकी डिस्टेंस चेंज किए बगैर इस पॉइंट पे रखेंगे, एक आर्क लगाएंगे, फिर इस पॉइंट पे रखेंगे और एक आर्क लगाएंगे, एक आर्क ऊपर भी लगाएंगे, इस पॉइंट पे पॉइंटर को रखेंगे, एक आर्क यहाँ पे लगाएंगे। तो ये जो पॉइंट मिलेगा ये हमारा 90 डिग्री एंगल बनाएगा। यहाँ पे जो पहली आर्क होती है वो 60 डिग्री का एंगल बनाती है, फिर ये 120 का, और 60 और 120 के जो बीच में होता है वो होता है 90 डिग्री। तो इस तरह से हमने ये आर्क लगा के जो मिडल वाला नंबर है ना, मिडल वाला पॉइंट हमने फाइंड आउट कर लिया। इसको हम इस पॉइंट के साथ इस तरह से मिला देंगे। सेम चीज हम यहाँ पे x के लिए करेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या किया, इस पॉइंट पे इस पॉइंटर को रखा और एक आर्क लगाई इस तरह से। उसके बाद में हमने इस पॉइंटर को इस पॉइंट पे रखा इस तरह से, और एक आर्क लगाई इस तरह से। फिर हमने इस पॉइंटर को इस पॉइंट पे रखा और एक आर्क लगाई इस तरह से और एक आर्क लगाई इस तरह से। फिर हमने इस पॉइंटर को इस पॉइंट पे रखा, एक आर्क इस तरह से लगाई। तो ये जो पॉइंट मिलेगा ये हमारा 90 डिग्री पर मिलेगा। तो यहाँ पे इस पॉइंट को हम x के साथ इस तरह से जोड़ देंगे। तो यहाँ पे ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे इस z और w को ढूंढना है। तो कैसे ढूंढेंगे, स्केल में हम 4 सेंटीमीटर की डिस्टेंस फिल कर लेंगे इस तरह से, ठीक है। उसके बाद में क्या करेंगे, इस पॉइंटर को इस y पे रखेंगे और एक आर्क लगाएंगे। सेम चीज यहाँ पे भी करेंगे, इस तरह से आर्क लगाएंगे। तो यहाँ पे इसको नाम दे देते हैं हम z, इसको नाम देते हैं w, इन दोनों को मिला देंगे इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारा एक रेक्टेंगल तैयार हो गया। अब हमें इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखने हैं, यानी जो सारी चीजें हमने की हैं उनको हम लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। तो सबसे पहले हमने क्या किया था, इसकी ये वाली लाइन ड्रॉ की थी। तो यहाँ पे वही चीज लिखेंगे, draw a line segment X Y of length 5 centimetre. उसके बाद में सेकंड स्टेप में क्या लिखेंगे, यहाँ पे हमने जो दोनों पर 90 डिग्री बनाया था तो वही चीज लिखेंगे, draw a draw a draw an angle of 90 degree from point Y, यहाँ पे एट लगेगा, ठीक है। थर्ड चीज, draw an angle of 90 degree at point X, X point पे भी हमने 90 डिग्री ड्रॉ किया। उसके बाद में हमने क्या किया, यहां से हमने एक आर्क लगाई। आर्क कितने लंबी लगाई, 4 सेंटीमीटर की। तो वही चीज यहां पे लिखेंगे, फोर्थ पॉइंट हो जाएगा make an arc of radius 4 centimetre.
from the point Y to get Z. ठीक है, तो Z हमें लेने के लिए हमने इस तरह से ये लिखा। उसके बाद में नेक्स्ट वाला फिफ्थ पॉइंट हो जाएगा, यहाँ पे यही सेम चीज ये इसके लिए लिखेंगे, बस y की जगह पर x हो जाएगा और z की जगह पर w हो जाएगा। Make an arc of radius 4 centimetre from the point x to get W। तो यहाँ पे हमें W मिल गया। अब हम क्या करेंगे, इस W और Z को ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पे नेक्स्ट हो जाएगा ज्वाइन WZ। इसके बाद में ये हमारा जब हमने WZ को ड्रॉ ज्वाइन कर दिया तो हमें पूरा रेक्टेंगल मिल गया। तो यहीं पे लिख देंगे। सेवेंथ स्टेप जो होगा वो होगा W X Y Z is required rectangle. ठीक है, तो इस तरह से हम इसको कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।